काबा को लेकर सदन में मचा हंगामा यूपी पुलिस के एक्षन पर अखलेश यादव ने कसा तंच और अब सीम योगी ने भी लेली चूटकी उत्तर प्रदेश की सियासत में इन दिनों नहा सिंग राठोर के गानी यूपी में काबा गाने का सीजन टू काफी सुर्खियों में बना हुआ है जिसे लेकर कानपूर पुलिस ने लोग गाईका को नोटिस भी थमा दिया जिसके बाद से तमाम विपक्षी पार्टियां योगी सरकार पर हमलावर हैं लेकिन नहा सिंग राठोर के इस गाने का खुद सीएम योगी आजितेनात ने जवाब दिया है जिसके बाद सदन में मौजूस सदस से जोर जोर से हसने लगे सीएम योगी ने यूपी विधान सभा में बोलते हुए अपने ही अंदाज में इसका जवाब दिया दरसल पिछले दिनों नहा सिंग राठोर का यूपी में काबा सीजन टू गान आया जो सोशल मेडिया पर काफी वाइरल हुआ इस वीडियो में उन्होंने कानपूर में मा बेटी की जलकर हुई मौत के मुद्दे को भी उठाया और इसके जरिय बुल्डोजर, कानपूर परशाशन और यूपी सरकार को कट घरे में खड़ा करने की कोशिश की नहार आठोर को नोटिस मिलने के वास सपानेता अखिलेश यादव और आमाद में पार्टी उनके समर्थन में खुलकर आ गई सपाध्यक्ष ने नियार आठोर के गाने की तरज पर ट्वीट करते हुई योगी सरकार की कारवाई पर सवाल उठाय थी और अब विधान सबा में कारवाई शुरू हुई तो सपाध्यक्ष अखिलेश यादव ने काबा को लेकर सीम योगी पर तंज कस दिया यकिन करो नेता सधन अगर कोई कविता हमारे खिलाब बनाता हम बुरा नहीं मांते और मैं पहला शायद मुख्यमंत्री हूँगा मैं पहला हो सकता अगर आपकी जानकारी मों तो बता देना जिसने अपने कार्टून की किताब छबाई थी बारी जब सीम योगी के बोलने की आई तो उन्होंने भी बड़े मजा के अंदास में काबा का जवाब बाबा से दे दिया सीम योगी ने कहा कि लोग कहते हैं उत्तर प्रदेश में काबा अरे बाबा बाना उन्होंने विपक्ष की और इशारा करते हुए कहा कि कुछ नहीं करते हैं उससे भी परिशान है लोग परिशानी तो हर व्यक्ति की समझी जा सकती है इस पर सदन में जोर-जोर से ठाके सीम योगी के सब्यान से लोग गाई करने हसी गराठोर की यूपी में काबा गाने के जवाब के तोर पर देखा जा रहा है तो देखा आपनी यूपी में काबा को लेकर गहमा गहमी चल रही है और इसकी आँच अब विदान सबर तक भी पहुँच गई है फिलहाल लियां सिंग राठोर लगतार अपने गीतों से सरकार पर निशाना साथ रही है देखना होगा कि ये विवात कब खत्म होता है वीडियो को शेर कीजिए और जुडे रहे हेडलाइन सुतरप्रदेश के साथ